सो हेलो सर, कैसे हो आप सब लोग? इस आज की वीडियो हम डिटेल में बात करने वाले हैं ऑल न्यू Pulsar 250 N के बारे में, 250F के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन इस वीडियो में जो है डिटेल में बात करने वाले हैं 250N के बारे में, जो न्यू नेकेड 250 आई है इनकी, उसके बारे में। तो इसके बारे में जो है सबसे पहले आपको बता दूं, पूरा जो है नया लुक्स है। फ्रंट से देखने में जो है आपकी एम टी फिफ्टीन जैसी दिखेगी, एम टी जीरो थ्री जैसी, लेकिन देखने में जो है काफ़ी अच्छी लग रही है। हालांकि यामाहा हमें नहीं दे पाया एम टी जीरो थ्री, लेकिन यहाँ पे जो है टू फिफ्टी सी सी में बजाज ने हमें कुछ वैसी ही बाइक दे दी है। तो इसके बारे में जो है स्पेक्स में बात करूँ या फिर फीचर्स बात करूँ तो सबसे पहले आता है इसका फ्रंट। फ्रंट जो है एलईडी डीआरएल के साथ में और प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प के साथ में आता है। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको फ्रंट में मिल जाता है। फ्रंट में जो है इस आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है काफ़ी बड़ा। उसके अलावा जो है फ्रंट में आपको टायर मिल जाता है हैंडल सेक्शन का। यहाँ पे जो है इस आपको बता दूं सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, ड्यूअल चैनल एबीएस नहीं मिलेगा, जो कि एक कमी लगी मेरे को इस बाइक की कि हाँ इसमें कम से कम ड्यूअल चैनल एबीएस होना चाहिए था। बिकॉज हम जो है यार लास्ट टू लास्ट ये एक्सपेक्ट कर ही रहे थे कि यार कम से कम एबीएस में तो कमी ना छोड़े, लेकिन इन्होंने जो है फिर वही सिंगल चैनल एबीएस दिया है। बाकी ये इस फ्रंट में जो थ्री हंड्रेड एम एम का डिस्क, रियर में टू थर्टी एम एम का डिस्क हमें मिल जाता है। यदि इंजन की बात करूँ तो इंजन जो है इस यहाँ पे हमें टू फिफ्टी सी सी का मिलता है, जो कि पावर आपको वही देता है जो एन एस टू हंड्रेड देती है। मतलब यहाँ पे जो है हमें twenty four point five P S की पावर मिलती है, टॉर्क जो है ज़्यादा मिलता है twenty one point five newton metres का। तो यहाँ पे पावर एंड परफॉर्मेंस जो है ज़्यादा भी मैं नहीं बोल सकता, बट हाँ एन एस आर एस से थोड़ी ज़्यादा ही मिलेगी। वो जहाँ पे 150 जाती थी, ये जो है वहाँ 160 आराम से जाने वाली है। उसके अलावा जो ऑयल कूलिंग सिस्टम मिलेगा, लिक्विड कूलिंग सिस्टम नहीं है। जो मेन कमी छोड़ दी वो छोड़ दी यार गियर बॉक्स में। प्राइस कॉस्ट कटिंग के ऊपर जो इन्होंने गियर बॉक्स में कमी छोड़ दी, एबीएस में कमी छोड़ दी। यहाँ पे जो हमें 5 स्पीड का ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा, मतलब ओनली 5 गियर्स देखने को मिलेंगे। कम से कम 6 स्पीड का गियर्स होना च-, मतलब जो है 6 स्पीड गियर होना चाहिए था, लेकिन वो जो है कंपनी ने नहीं दिया। तो मैं जो है बोलना चाहूँगा यार कम से कम ड्यूअल चैनल एबीएस और 6 स्पीड गियर बॉक्स तो देना ही चाहिए था। यदि यही नहीं दिए तो फिर बाइक को लेने लेते टाइम जो है बंदा एक बार सोचेगा तो ज़रूर। बाकी फिर भी जो है प्राइस यदि देखते हैं तो बाइक जो है यार मतलब किसी तरह से भी हम गलत नहीं बोल सकते, प्राइस काफ़ी अच्छी रखी है। प्राइस रखी है इस बाइक की 1.38 लैक्स, मतलब ऑन रोड आते आते यार मैं आपको बता दूं 1.60, 1.65 जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। तो इतनी अच्छी प्राइस रखी है, तो एक दो फीचर्स भी अच्छे रख लेते हैं तो ज़्यादा बेटर हो जाता। बाकी बात करूँ अदर फीचर्स के बारे में, तो इस यहाँ पे जो है हमें मीटर कंसोल मिलता है, एन एस टू फिफ्टी मतलब एन टू फिफ्टी में वही सेम जो हमें टू फिफ्टी एफ में मिलता है, सेमी डिजिटल। लेकिन आपको लगेगा ऐसा कि ये जो है डिजिटल है, ये फुल्ली डिजिटल नहीं है गाइस, ये जो है सेमी डिजिटल है। सेम वही है जो आपको Pulsar 250F में देखने को मिलता है। बीच में जो आपको आरपीएम मीटर मिल जाएगा एंड साइड में जो है आपको राइट में डिजिटल मीटर एंड लेफ्ट में जो आपको सारी वार्निंग्स वगैरह। यहाँ पे जो है आपको गियर इंडिकेटर वगैरह शो कर देगा, माइलेज शो कर देगा, रेंज वगैरह शो कर देगा। बाकी अच्छे से जो है डिटेल में बात करेंगे इसके रिव्यू में, जिसमें मैं एक एक चीज़ आपको दिखा पाऊंगा। उसके बाद में जो है स्प्लिट सीट हमें मिल जाती है, काफ़ी बड़ा टैंक मिल जाता है। उसके अलावा स्लीपर क्लच हमें इस बाइक में देखने को मिल जाती है, जो कि एक काफ़ी अच्छी चीज़ मेरे को लगी कि चलो स्लीपर क्लच तो इन्होंने दे दी। बाकी बात करूँ रियर टायर के बारे में, तो रियर टायर जो है 130 सेक्शन का आपको देखने को मिल जाता है, जो कि अच्छी खासी आपको ग्रिप दे देगा। जो सेम टायर आपको आर एस और एन एस में देखने को मिलता आ रहा है, सेम वही टायर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बाकी इस रियर में जो है एलईडी टेल लाइट आपको देखने को मिल जाएगी, एलईडी इंडिकेटर्स दोनों ही बाइक्स में आपको देखने को मिल जाते हैं। न्यू साइड मिरर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। रियर में जो है मोनोशॉक सस्पेंशन हमें देखने को मिल जाता है। उसके अलावा जो है बाइक का जो लुक्स है वो ओवरऑल काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा है। लुक्स में जो है मैं कोई भी कमी यहाँ पे नहीं बोलना चाहूँगा, हालांकि लुक्स थोड़ा सा कॉपी है अपनी एमटी वगैरह से, पर ठीक है। एग्जॉस्ट की बात करूँ तो ड्यूअल बैरल एग्जॉस्ट हमें मिल जाता है, फ्रंट में जो इंजन कावल हमें मिल जाता है, और बाकी बाइक देखने में जो है अच्छी लग रही है फ्रंट से भी और रियर से भी। किसी एंगल से भी हम जो है बाइक को बेकार नहीं बोल सकते, because यहाँ पे अच्छा डिज़ाइन किया है। बट वही है फ्रंट डिज़ाइन जो है कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है एमटी से, बाकी छोड़ो यार उसको तो। लेकिन यहाँ पे जो मेन चीज़ है ना गाइस, वो है इसका इंजन। इंजन जो है कंपनी ने अब की बार ये नया डिज़ाइन किया है, जिसके अंदर हमें पावर भी ठीक ठाक मिल जाती है और टॉर्क अच्छा मिलता है, मेन बात। तो ये कुछ जो इसमें स्पेक्स हमें देखने को मिलता है गाइस। बाकी जो है प्राइसिंग की बात करूं तो एक्स शोरूम 1.38 लैक्स है, ऑन रोड जो है लगभग 1.60 टू 1.65 लैक्स तक जाएगी, जो कि हमारी डोमिनार 250 1.65 तक तो एक्स शोरूम आती है। तो यहाँ पे प्राइस जो है काफ़ी अच्छी रखी है कंपनी ने। Side stand cut off feature भी जो है हमें इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। स्प्लिट ग्रैब रेल्स हमें देखने को मिल जाती है। ओवरऑल जो है बाइक एक नई जनरेशन है, एक नई बाइक है, तो देखने में अच्छी है और फीचर्स भी अच्छे हैं। लेग गार्ड हमें मिल जाता है कंपनी फिटेड, बाकी हमें और क्या ही चाहिए। तो गाइस ये था आज की वीडियो में। अभी नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा 250F के बारे में, जो उसमें कमियां है मैं वो, वो जो आपके साथ शेयर करूंगा। इसमें जो कमी थी वो मैंने आपको बताई। तो ये नहीं है कि यार अपन मतलब कमियों को छुपा देंगे, नहीं, जो कमी है यार वो देखो बतानी पड़ेगी, ताकि कंपनी को भी जो है पता चले कि भाई क्या कंपनी उन्होंने जो है अभी क्या कमियाँ छोड़ी है। बाकी गाइस ये था कुछ आज की वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, लाइक एम रखता हूँ ओनली 5000 लाइक्स का, जल्दी से कंप्लीट करा दीजिएगा। बाकी गाइस कोई भी डाउट्स हो इंस्टा पे मैसेज करो, नीचे कमेंट करो, मैं आपका रिप्लाई जरूर देता हूँ। बाकी इस मिलते भी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you all guys.